BEERU ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे जो B.ED यूनियन की तरफ से एक याचिका लगाई गई थी माननीय सुप्रीम कोर्ट में, जिस याचिका को पूरी तरीके से खारिज कर दिया गया माननीय सुप्रीम कोर्ट में। आखिर उस याचिका का जो असर है वो किन किन राज्यों पर होगा, इस याचिका पर जो जुर्माना है वो आखिर क्यों लगाया गया, एनसीटी पर किस तरीके से दांव खेला गया, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में जो B.ED के कैंडिडेट चयनित हैं उनका इस पूरे याचिका से किस तरीके से कनेक्शन है उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन जितने लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर आप जानते हैं कि अभी हाल ही में माननीय सुप्रीम कोर्ट में डायरी नंबर दस सत्तानवे आब्लिक दो हजार चौबीस B.ED छात्र welfare association versus union of India की तरफ से एक रिट लगाई गई थी, जिसकी सुनवाई 22 जनवरी 2024 को हुई। माननीय सुप्रीम कोर्ट में P S Narasimha and justice Arvind Kumar ji की बेंच पर सीरियल नंबर 16 पर मामला कहीं ना कहीं लिस्ट किया गया था। लेकिन यहाँ पर कई जो बातें हैं वो B.ED की जो एडवोकेट है उनकी तरफ से रखना प्रारंभ किया गया था। यहाँ पर कुल मिलाकर के जो प्रेरी की गई थी वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने कई तरीके के प्रेरी की। इन्होंने आरटी एक्ट 2009 में जो एनसीटी 2010 का है, जिसको एक्ट 2010 के तहत पावर दी गई थी वहां पर, और साथ ही साथ इन्होंने कमेटी का गठन की भी बात की कि एनसीटी को पावर दिया गया, उसके अकॉर्डिंग B.ED प्राथमिक में शामिल किया गया 28 जून 2018 के गजट के अकॉर्डिंग। इस तरीके की कई दलीलें उन्होंने रखी और इन्होंने कुल मिलाकर के ये मांग की थी प्रेरी में कि 28 जून 2018 का गजट के अकॉर्डिंग 11 अगस्त 2023 के पहले जितने भी नोटिफिकेशंस आए, जितने भी रिक्रूटमेंट आए, उन सब पर B.ED पूरी तरीके से सेफ रहे और 28 जून 2018 से लेकर के 11 अगस्त 2023 के बीच के जो B.ED के कैंडिडेट हैं वो ब्रिज कोर्स करके पूरी तरीके से प्राथमिक के लिए एलिजिबल कर दिए जाएं। इस तरीके की यहाँ पर कई प्रेरी की गई थी, आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर लिखा हुआ है। कई सारी बातें इन्होंने उल्लेखित की और साथ ही साथ इन्होंने कई राज्यों की शिक्षक भर्तियों को भी माननीय सुप्रीम कोर्ट में दर्शाया। आप देख सकते हैं कि छत्तीसगढ़ की शिक्षक भर्ती रिक्रूटमेंट जो है कंप्लीट हुआ, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड, कई राज्यों का इन्होंने, बिहार, कई राज्यों, वेस्ट बंगाल, कितने भी राज्यों का इन्होंने सारी तरीके से जो डाटा है वो माननीय सुप्रीम कोर्ट में रखने का प्रयास किया और कुल मिलाकर के राहत पाने के लिए इस तरीके की जो मांगे हैं इन्होंने माननीय कोर्ट के समक्ष रखी थी। लेकिन उसके अगेंस्ट में आप जानते हैं कि डीएलएड की तरफ से मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने भी अपना पक्ष रखना स्टार्ट किया। उन्होंने पूरी तरीके से माननीय सुप्रीम कोर्ट को सारी बातें अवगत कराई कि महोदय, जिस तरीके की याचिकाओं को लेकर के ये लगातार आते रहते हैं, जिस तरीके की ये पूरी प्रेरी की गई है इस पूरे याचिका में, ऑलरेडी ये सारी प्रेरी ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा निस्तारित की जा चुकी है। मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने सबसे पहले दीपांकर गौरव की याचिका की बात की, जहां पर बिहार में 3 जजों की बेंच के द्वारा ऑलरेडी डिसाइड किया जा चुका था इस प्रेरी के लेकर के।
इसके बाद उन्होंने भगवान श्री कृष्ण की याचिका का जो निस्तारण था उसकी बात की और फिर उन्होंने मिसलेनियस एप्लीकेशन अर्नव घोष की 11 जनवरी 2024 का निस्तारण की बात की कि ऑलरेडी ये सारे मैटर ऑलरेडी डिसाइड हो चुके हैं। हालांकि माननीय कोर्ट ने स्पष्ट तौर पर बीएड के एडवोकेट से पूछा कि जब ये मामले डिसाइड हो चुके थे अर्नव घोष के मिसलेनियस एप्लीकेशंस में अभी 11 जनवरी 2024 को, तो आपने ये तथ्य माननीय सुप्रीम कोर्ट में क्यों छुपाया? केवल इन्होंने एक राज्य का जो भर्ती प्रक्रिया है छत्तीसगढ़ का, जिस तरीके से वहां पर हाईकोर्ट ने रोका था बीएड कैंडिडेटों की काउंसलिंग इत्यादि को, उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट से उनको कहीं ना कहीं वहां पर वरी किया गया, पूरी तरीके से भर्ती प्रक्रिया में आगे करने का आदेश दे दिया गया, उस तथ्य को ही केवल इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के उस जजमेंट को इन्होंने बताया था। शेष ना दीपांकर गौरव की चर्चा की गई, ना यहाँ पर अर्नव घोष के मिसलेनियस एप्लीकेशंस की चर्चा की गई, ना तो कहीं ना कहीं भगवान श्री कृष्ण की याचिका मध्य प्रदेश की चर्चा की गई। इन सारे तथ्यों को छुपा लिया गया था। और इन्होंने छत्तीसगढ़ में भी जब हाई कोर्ट का मैटर था, सुप्रीम कोर्ट में कुछ तथ्य छिपा लिए थे और उसके अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट ने बीएड के फेवर में डिसीजन दे दिया था और भर्ती प्रक्रिया को पूरी तरीके से कंप्लीट करने का जो आदेश है वो जारी कर दिया गया था। तो इस तरीके की कोई गलती ना हो माननीय सुप्रीम कोर्ट में, इसकी वजह से मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने कहा कि एक बार ये कहीं ना कहीं ओवर डिसीजन की मांग कर रहे हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच के द्वारा ऑलरेडी ये मामला डिसाइड किया जा चुका है, तो दूसरी बेंच के द्वारा इसलिए ये मांग करने आते हैं कि शायद कोई डिसीजन पलट दिया जाए और फिर उसको आधार बना करके तथ्य छुपा करके उसको लगातार पेश किया जाए। कुल मिलाकर के मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने सारी बातें रखने का प्रयास किया कि इस तरीके से तथ्य छुपा करके ये जो डिसीजन ऑलरेडी डिसाइड हो चुके हैं उनके अगेंस्ट में ओवर डिसीजन कराने के लिए आ जाते हैं, ताकि मान लीजिए कि अर्नव घोष की याचिका खारिज हो गई थी और उस बेंच के द्वारा जस्टिस अनिरुद्ध बोस और सुधांशु धूलिया जी के बेंचेज के द्वारा, और आपके पास ये मामला अब आया हुआ है नरसिम्हा जी के बेंच पर, तो आप अगर इसके ओवर में कहीं ना कहीं डिसीजन दे सकते हैं, यानी कि इनके फेवर में दे दें, या कुछ ऐसे आप तथ्य ना जानते हो जिन तथ्यों को इन्होंने छुपा लिया, तो डिसीजन अगर इनके आप फेवर में दे देंगे तो इस तरीके के लगातार फिर डिसीजन को लेकर के हाईलाइट करते रहेंगे और मामले को लगातार लंबा खींचता जाएगा। इन सारी चीजों को देख करके माननीय सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट तौर पर बीएड के एडवोकेट से पूछा कि आपने अभी हाल ही में जो मिसलेनियस एप्लीकेशन खारिज की गई थी अर्नव घोष जी की याचिका, उसका आपने यहाँ पर हवाला क्यों नहीं दिया? आपने कई तरीके की बातें रखी, सारी बातें आपने रखी, लेकिन ना आपने दीपांकर गौरव का याचिका की बात की, ना भगवान श्री कृष्ण की याचिका की बात की गई, ना आपने मिसलेनियस एप्लीकेशन अर्नव घोष की बात की जो भी वेस्ट बंगाल से डिसाइड होकर के खारिज की गई माननीय सुप्रीम कोर्ट में। आपने आखिरकार तथ्य छुपाए क्यों, किस आधार पर आपने तथ्य छुपाए हैं? इस तरीके की जब कड़ी फटकार लगाई गई तो उसके बाद बीएड के जो एडवोकेट थे उन्होंने कहा हमारा इस तरीके का रखने का कोई पक्ष नहीं था, उन्होंने पूरी हमने इस तथ्य को छुपाया नहीं, इस तरीके की कई बातें उन्होंने की गिड़गिड़ाना प्रारंभ कर दिया और अपनी जो एप्लीकेशन है याचिका उसको विड्रॉ करने का भी प्रयास किया गया। इस पर मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने फिर कहा कि इस तरीके से अगर आप इनकी याचिका को विड्रॉ करेंगे तो ये लगातार नई याचिकाएं लगातार लाते रहेंगे और पुराने जितने भी प्रेयर आज ऑलरेडी जितने भी इन्होंने 25 पेज में जितनी भी प्रेयर लिखी हुई है ये ऑलरेडी किसी ना किसी कोर्ट के बेंचेस के द्वारा ऑलरेडी डिसाइड किए जा चुके हैं, फिर भी ये बार बार वही प्रेयर लेकर के आ जाते हैं। तो इस पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इनकी याचिका को सिरे से डिसमिस किया और साथ ही साथ पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगा दिया माननीय सुप्रीम कोर्ट में। तो आप देख सकते हैं पूरी तरीके से कोर्ट ने सख्त लहजे में बीएड के एडवोकेट को कड़ी फटकार लगाई, साथ ही साथ डिसमिस करते हुए कास्ट भी इन पर लगा दिया गया कि अगर आप दोबारा इस तरीके की याचिकाएं लाते हैं तो आप पर और जो जुर्माना है वो बढ़ाया जा सकता है। अब इस याचिका का जो डिसमिस किया गया, इस याचिका का मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में जो चयनित कैंडिडेट हैं, भर्ती प्रक्रियाओं पर जो आने वाले मामले माननीय कोर्ट में ऑलरेडी फंसे हुए हैं, पेंडिंग हैं, वहां पर क्या होने जाए, क्या होगा। तो देखिए छत्तीसगढ़ में भी हाई कोर्ट का जो जजमेंट था उसको मिसगाइड करके सुप्रीम कोर्ट में रखा गया था बीएड की तरफ से, और उस पर सुप्रीम कोर्ट ने इनको राहत देते हुए काउंसलिंग इत्यादि में पार्टिसिपेट करने का आदेश दिया था और इनकी जो ज्वाइनिंग है वो सितंबर माह में की गई, जबकि ऑलरेडी 11 अगस्त 2023 का जब जजमेंट आया था devesh sharma का, तो उस याचिका को के अगेंस्ट बिहार की सरकार सेवेंथ फेज में बीएड को अलाउ करने के लिए एक बार सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी, जहां पर दीपांकर गौरव की जो याचिका थी उस पर सुप्रीम कोर्ट के तीन जजों की बेंच के द्वारा ऑलरेडी ये कहा गया था कि 11 अगस्त 2023 के बाद एक भी पोस्ट पर बीएड के कैंडिडेट अलाउ नहीं किए जाएंगे। तो छत्तीसगढ़ में आप जानते हैं कि 11 अगस्त 2023 के बाद बीएड के कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं जो पूरी तरीके से निराधार हैं। और मैं आपको बता दूं, मिसगाइड करके माननीय सुप्रीम कोर्ट से उनके फेवर में काउंसलिंग इत्यादि को जारी कराने का जो आदेश है वो लाया गया है। और जैसे ही वहां पर मिसलेनियस एप्लीकेशन अर्नव घोष की चर्चा की जाएगी, दीपांकर गौरव की चर्चा होगी और भगवान श्री कृष्ण की याचिकाओं की बात होगी, devesh sharma के जजमेंट की बात होगी, निश्चित तौर पर बीएड वहां भी हारता नजर आएगा। सेम पोजीशन सिमिलर मैटर जो कि बिहार में छठवें चरण की शिक्षक भर्ती में आपने देखने को अभी आपको मिला है कि वहां पर बीएड चयनितों को बाहर करने का आदेश पटना हाईकोर्ट के द्वारा जारी किया गया। Same similar matter Madhya Pradesh की वर्ग थ्री की शिक्षक भर्ती है, क्योंकि यहाँ की जो शिक्षक भर्ती है वो भी बीएड की तरफ से एक आईए ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करके अपना पक्ष रखा जा चुका है और ऑलरेडी 11 अगस्त 2023 के जजमेंट में वो आईए निस्तारित की जा चुकी है। तो जबलपुर हाई कोर्ट में मामला अभी भी विचाराधीन है मध्य प्रदेश की शिक्षक भर्ती का, चूंकि भर्तियां आउटकम है मध्य प्रदेश की हो छत्तीसगढ़ की हो, तो इन सब पर इस जो खारिज याचिका हुई है बीएड यूनियन छात्र एसोसिएशन की, निश्चित तौर पर प्रभाव डालेगी। और इन तरीके की जितनी याचिकाएं लगातार खारिज होती जा रही हैं बीएड कैंडिडेटों के द्वारा जो लगाई जा रही हैं, वो कहीं ना कहीं एक तरीके से डीएलएड कैंडिडेटों का जो फेवर है वो और मजबूत करती जा रही हैं। पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट कीजिएगा। पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।